एक बेबस बुजुर्ग किस कदर इस उमर में ठोकरे खाने को मजबूर होता है इसका जीता जागता उधारण है 92 साल की कौशल्या देवी कांगडा के शापूर में कौशल्या देवी के साथ बैंक ने जो किया उसका हरजाना वो पिछले साथ सालों से भुगत रही बताये जा रहा है कि इस बेबस मा ने अपने बेटे की दुकान खोलने के लिए बैंक से पांच लाख रुपए का लोन लिया था दुकान चल रही थी और लगातार बैंक की किष्ट भी जा रही थी लेकिन जब किसी कारण से दुकान खाली करनी पड़ गई उसके तुरंत बाद इस परिवार पर दुखों का पहाड तूट पड़ा और तो और बैंक के अधिकारियों ने उनका घर तक सील कर दिया और पूरे परिवार को बाहर निकाल दिया पांच लाख लोन पर आठ लाख रुपे की घर की निलामी कर दी गई अब सन 2015 से 2021 आज तक बजर्ग महिला घर के बाहर रहने को मजबूर है लेकिन समा सेवी संगधन अब इनकी मदद के लिए जरूर आगे आया है यहां तक कि इस बजर्ग महिला के लिए भीक माँकर मदद करने की कुशिश कर रहा है कुछ बर्स पहले जो है परिवार ने बड़े बेटे ने जो है लोन लिया था बैंक से कांगड़ा कोपरेटिव बैंक से लेकिन पांच लाग का लोन लिया था लेकिन वो किसी कारण बस बिकार में खाटा हुआ और वो लोन को नहीं बर्पाए लेकिन मत जो उसका टाइम था टाइम के कोडिंग है समय समय पर उसे देते भी रहे हैं लेकिन कुछ खालात इतने खराब होगे बसे बत्तर होगे कि वो लोन नहीं बर्पाए लेकिन बैंक ने इस पर जो संग्यान ये लिया कि गर को या मकान को इसको सीज कर दिया और साथ साल से ये बुड़ी मा जो है ये बार रह रह रही है खास बात ये है कि यहां से मातर एक किलोमिटर की दूरी पर मंतरी साहिबा सरवीर चौदरी का घर भी है लेकिन उनको भी इस बेबस मा का दर्थ नहीं दिखता अब उम्मीद है तो बस उपर वाले से कोई फरिस्ता आए और इस परिवार की मदद करे मृतुंजे पुरी समचार फस्ट